दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अक्सर पहाड़ की तरफ निकल जाते हैं, पहाड़ों पर विचरण करते हैं, लोग पहाड़ पर चढ़ना चाहते हैं, माउंटेनियरिंग करना चाहते हैं, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ के कई समाचार उस पर आते हैं कि आज इसने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की। आखिर क्या है इस पहाड़ों में, क्या रहस्य छुपा हुआ है, क्यों हम लोग पहाड़ की तरफ आकर्षित होते हैं? मैं भी अक्सर पहाड़ों के पास जाता हूँ सर्वे करने अपने जियोलॉजिकल वर्क के लिए। तो मैं जब पहाड़ के नीचे पहुँचता हूँ, जब पहाड़ की ऊंचाई देखता हूँ, तो मन में एक घबराहट भी होती है, कितना ऊंचा चढ़ना होगा, एक उत्सुकता भी जागती है, एक एक्साइटमेंट सा फील होता है उस पहाड़ को देख के। ऐसा नहीं लगता है कभी कभी जो पुरानी कहावत, अब आया ऊँट पहाड़ के नीचे। जब आप किसी पहाड़ के नीचे जाते हैं तो आपको अपनी औकात का पता चलता है कि आपकी, आप कितने छोटे हैं उस पहाड़ के सामने। और कभी आपने ये सोचा कि लाखों करोड़ों साल से पहाड़ वही है, उसके साथ के जीव जंतु सब चले गए, नदियों ने अपना रास्ता बदल लिया, जंगल बदल गया, लेकिन पहाड़ वहीं आज भी टिका हुआ है, उसी ऊंचाई के साथ टिका हुआ है, उतनी स्थिरता के साथ टिका हुआ है। आखिर क्यों? क्योंकि प्रकृति हमें बहुत कुछ सिखाती है, बहुत सा फलसफा सिखा जाती है। पहाड़ इसलिए टिका हुआ है क्योंकि वो शांत और स्थिर है। और इस दुनिया में जो शांत और स्थिर है वो टिका हुआ है, वो काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। जो जिनके मन में चंचलता है, जो चंचल है, वो जल्दी गायब हो जाते हैं। तो मुझे लगता है प्रकृति से भी सीखना चाहिए, और जब आप प्रकृति से सीखते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं।